Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हो आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम करने वाले हैं डिटेल्ड कंपैरिजन दो बहुत ही पॉपुलर कार्ड्स के बीच में। एक है एचडीएफसी बैंक का Millennia Credit Card या फिर एसबीआई बैंक का cashback Credit Card. तो अगर आप भी कंफ्यूज हो तो इस वीडियो को एंड तक देख लो, आपका जो कंफ्यूजन है वो 100% दूर हो जाएगा। एंड मैं दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स का Applying Link भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप पहले इस वीडियो को एंड तक देख लो, आपको समझ आ जाएगा कि कौन सा क्रेडिट कार्ड आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल होने वाला है। फिर जाके आप डिस्क्रिप्शन से लिंक पे क्लिक करके उस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो एंड बहुत हाई चांसेस है आपका जो कार्ड है वो अप्रूव भी हो जाएगा। तो वीडियो अगर आपको काम करेगा तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोनों क्रेडिट कार्ड्स का जो सबसे पहला डिफरेंस है वो है इनके फीस एंड चार्जेस का डिफरेंस। अगर आप एसबीआई बैंक का cashback Credit Card लेते हो तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में देना पड़ेगा ज्वाइनिंग फीस जो कि है nine ninety nine rupees plus GST. GST जो आपको क्रेडिट कार्ड्स में देना पड़ता है वो यहाँ पे 18% का होता है। तो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हो तो स्टार्टिंग में आपको जो ज्वाइनिंग फीस देना पड़ेगा वो है eleven hundred seventy eight rupees something something आपको देना पड़ेगा। मान के चलो eleven hundred seventy nine rupees approximately आपको इस क्रेडिट कार्ड का जो ज्वाइनिंग फीस आपको पे करना पड़ेगा। वही हम इस क्रेडिट कार्ड की अगर रिन्यूअल फीस की बात करें जो कि एवरी ईयर आपको पे करना पड़ेगा तो वो अमाउंट भी बिल्कुल सेम है, eleven nine ninety nine rupees plus GST जो कि वन वन सेवन नाइन के अप्रॉक्सीमेटली होता है। वही अगर हम एचडीएफसी बैंक के Millennia Credit Card के लिए बात करें तो आप अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हो तो यहाँ पे स्टार्टिंग में जो ज्वाइनिंग फीस पे करना पड़ेगा वो है one thousand rupees plus GST, eighteen percent का जीएसटी, मतलब कि total one thousand one hundred eighty rupees आपको यहाँ पे इस क्रेडिट कार्ड के लिए ज्वाइनिंग फीस देना पड़ेगा। एंड रिन्यूअल फीस की बात करें तो वो भी इस क्रेडिट कार्ड के लिए बिल्कुल सेम है, eleven hundred eighty rupees every year आपको इस कार्ड के लिए पे करना पड़ेगा। तो ज्वाइनिंग एंड एनुअल फीस तो भैया एक रुपये का डिफरेंस है, कोई खास डिफरेंस नहीं है, लेकिन जो डिफरेंस है वो यहाँ पे इनके रिन्यूअल फीस को वेव ऑफ करने का डिफरेंस है। दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको ऑप्शन दिया जा रहा है, आप चाहो तो दोनों ही क्रेडिट कार्ड के जो रिन्यूअल फीस जो आपके एवरी ईयर पे करने पड़ते हैं ना, आप उनको वेव ऑफ करा सकते हो, मतलब कि माफ करवा सकते हो। उसमें यहाँ पे बहुत ही मेजर डिफरेंस है। तो अगर आप एसबीआई बैंक का cashback Credit Card लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो रिन्यूअल फीस है वो अगर आप वेव ऑफ कराना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके एक साल में अगर आप दो लाख या उससे ज्यादा अगर आप स्पेंड कर लेते हो तो आपका जो नेक्स्ट ईयर का जो आपका रिन्यूअल फीस लगने वाला है वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा। वही अगर आप एचडीएफसी बैंक का Millennia Credit Card लेते हो तो ये अमाउंट बहुत ज़्यादा कम हो जाता है। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके एक साल में अगर आप एक लाख रुपए यहाँ पे स्पेंड कर लोगे ना तो आपका जो नेक्स्ट ईयर का जो एनुअल फी रिन्यूअल फीस लगने वाला है वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा। तो जो डिफरेंस है वो बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ पे आपको एक लाख रुपए में आपका काम हो जा रहा है, यहाँ पे आपको जस्ट डबल स्पेंड करने पड़ रहे हैं आपको जो रिन्यूअल फीस है उसको वेव ऑफ कराने के लिए। जो नेक्स्ट डिफरेंस दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में आपको मिलेगा वो है welcome benefit का डिफरेंस। अगर आप एसबीआई बैंक का cashback Credit Card लेते हो तो यहाँ पे आपको एज अ welcome benefit कुछ भी नहीं दिया जा रहा है, मतलब कुछ नहीं, मतलब कुछ नहीं, यहाँ पे आपको एज अ welcome benefit कुछ नहीं मिल रहा है। वही अगर आप एचडीएफसी बैंक का Millennia Credit Card लेते हो तो यहाँ पे आपको एज अ welcome benefit दिए जाएंगे वन कैश पॉइंट्स। लेकिन ये welcome benefit तभी मिलेगा जब आप अपने क्रेडिट कार्ड का जो ज्वाइनिंग फीस है वो आप पे कर दोगे। जैसे ही आप पे कर दोगे यहाँ पे एक हज़ार कैश पॉइंट्स आपको मिल जाएंगे। एक कैश पॉइंट का वैल्यू कितना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। जो अगला डिफरेंस आपको दोनों क्रेडिट कार्ड से मिलेगा वो है माइलस्टोन बेनिफिट का डिफरेंस। अगर आप एसबीआई बैंक का कैशबैक क्रेडिट कार्ड लेते हो तो यहाँ पे आपको माइलस्टोन बेनिफिट भी कुछ नहीं मिलता है, आपको इस क्रेडिट कार्ड में जीरो माइलस्टोन बेनिफिट दी मिलेगा। वही अगर आप एचडीएफसी बैंक का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके एक क्वार्टर में अगर आप एक लाख रुपए या उससे ज़्यादा स्पेंड कर लेते हो, एक क्वार्टर कितना होता है, एक क्वार्टर तीन महीने का होता है। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप जनवरी, फरवरी या फिर मार्च वाले मंथ में मिला करके अगर आप अपने कार्ड से एक लाख रुपए अगर आप स्पेंड कर लोगे तो यहाँ पे आपको एज अ माइलस्टोन बेनिफिट एक हज़ार रुपए तक का जो आपको गिफ्ट वाउचर है वो आपको दिया जाएगा। और जैसा कि आप जानते हो एक साल में टोटल चार क्वार्टर होते हैं एंड अगर आप एवरी ईयर अपने अपने एवरी क्वार्टर अपने क्रेडिट कार्ड से एक लाख रुपए स्पेंड कर लोगे तो हर क्वार्टर में आप एक हज़ार रुपए तक के जो गिफ्ट वाउचर है वो आप अर्न कर पाओगे। मतलब कि एक साल में आप चार हज़ार रुपए तक का गिफ्ट वाउचर अगर आप अर्न कर सकते हो अगर आप अपना माइलस्टोन अचीव करते हो। लेकिन वही अगर SBI cashback credit card है तो आपको यहाँ पे कोई भी माइलस्टोन बेनिफिट नहीं मिलता है। जो नेक्स्ट डिफरेंस आपको इन दोनों क्रेडिट कार्ड से मिलेगा वो है एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट एंड ये तो भैया मेरा पर्सनल फेवरेट है। तो अगर आपके पास एचडीएफसी बैंक का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड है और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके एक क्वार्टर में अगर आप एक लाख रुपए स्पेंड कर लोगे तो नेक्स्ट क्वार्टर में आपको एक कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस मिलेगा एंड एक साल में यहाँ पे आप टोटल चार कॉम्प्लीमेंट्री एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस आप अर्न कर पाओगे अगर आप एवरी क्वार्टर एक लाख रुपए स्पेंड कर लेते हो तो। लेकिन यहाँ पे आपको अगर आपको नहीं पता है कि एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट क्या है तो मैं आपको शॉर्ट में बता दूं, अगर आप फ्लाइट में ट्रैवल करते हो और अगर आप एयरपोर्ट में लाउंज में विजिट करोगे तो वहाँ पे बहुत सारी सर्विसेज हैं जो कि आपको कॉम्प्लीमेंट्री दी जाती है। जैसे कि आपको वहाँ पे कॉम्प्लीमेंट्री फूड सर्व किया जाएगा, आप वहाँ पे सॉफ्ट ड्रिंक्स आप वहाँ पे ले सकते हो, जूसेज आप वहाँ पे पी सकते हो, आप वाईफाई यूज़ कर सकते हो, जब तक आपकी फ्लाइट का टाइम हो आप वहाँ पे रेस्ट कर सकते हो और भी बहुत सारी सर्विसेज हैं जो कि आपको कॉम्प्लीमेंट्री दी जाती हैं। तो अगर आपके पास ये वाला क्रेडिट कार्ड है तो एक साल में आप चार बार complimentary domestic airport lounge access आप कर पाओगे। वही अगर आपके पास SBI cashback credit card है तो यहाँ पे आपको no airport access allowed from this credit card, मतलब इस क्रेडिट कार्ड में आपको कोई भी एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस का बेनिफिट नहीं मिलता है। अब बात करते हैं अगले डिफरेंस के बारे में जो कि है दोनों क्रेडिट कार्ड के रिवॉर्ड्स का डिफरेंस एंड ये सबसे ज़्यादा मेजर डिफरेंस है। तो अगर आप अगर आप SBI cashback credit card लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके कोई भी ऑनलाइन स्पेंडिंग करते हो तो यहाँ पे आप जितने भी अमाउंट का स्पेंडिंग करोगे उसका फाइव परसेंट आपको कैशबैक मिल जाएगा और एक मंथ में जो आप मैक्सिमम बेनिफिट ले पाओगे वो पाँच हज़ार रुपये तक का आप ले पाओगे। वही अगर आप एचडीएफसी बैंक का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड लेते हो और अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अमेजॉन में स्पेंडिंग करते हो, बुक माई शो में करते हो, जोमैटो में करते हो, कल्ट फिट हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, ऊबर हो गया, मिंत्रा हो गया, स्विगी हो गया, टाटा क्लिक हो गया सोनी लिव हो गया। अगर आप इनमें से कहीं पर भी अपने क्रेडिट कार्ड को यूज़ करोगे तो जितना भी अमाउंट आप स्पेंड करोगे उस पर फाइव परसेंट आपको मिल जाएगा एज कैशबैक। दोनों में जो सबसे मेजर डिफरेंस यहाँ पर है कि यहाँ पे कुछ सेलेक्टेड एरियाज में आपको फाइव परसेंट तक का कैशबैक मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर आपको बिल्कुल कोई ऐसा लिमिटेशन नहीं है, मतलब कहीं पर भी स्पेंडिंग करोगे तो फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। तो ये सबसे अच्छी चीज़ है because आज के डेट में हम लोग जो मैक्सिमम स्पेंडिंग करते हैं वो ऑनलाइन ही करते हैं। तो इस क्रेडिट कार्ड में ये सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आपको फाइव परसेंट का कैशबैक जो है वो दिया जा रहा है सारे ऑनलाइन स्पेंडिंग्स में। इसमें भी जो जैसा नहीं है कि ये बेकार है, इसमें भी देखो मैक्सिमम जगह है ऐसी है ना जहाँ पे आप एवरी मंथ स्पेंडिंग करते ही करते हो। जैसे फॉर एग्जांपल हम तो बहुत ज़्यादा जगहों पे करते हैं, जैसे कि मेरा अमेजॉन हो गया, बुक माई शो हो गया, जोमेटो हो गया, फ्लिपकार्ट, ऊबर, मिंत्रा, स्विगी, ये सारी जगह है। तो भैया मेरी पर्सनल मैं आपको बता रहा हूँ, इस जगह पे तो मेरा एवरी मंथ स्पेंडिंग होता ही होता है। तो आपका भी अगर इनमें से अगर इस जगहों में स्पेंडिंग होता है तो ये क्रेडिट कार्ड आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। अगर आप कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं चाहते हो कि भैया हर जगह पाँच परसेंट का कैशबैक मिले तो इन that case यहाँ पे आपको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। और अदर स्पेंडिंग्स में आपको दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स में जो बेनिफिट मिल रहा है वो बिल्कुल सेम है। अगर आप एस बी आई का कैशबैक क्रेडिट कार्ड लेते हो और अपने ऑफलाइन स्पेंडिंग्स कुछ भी करते हो, मतलब जो ऑनलाइन के अलावा क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी यूज़ करोगे तो आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। और वही अगर आपके पास एच डी एफ सी bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड है और यहाँ पर भी आप इन जगहों के अलावा इन जगहों के अलावा अगर आप क्रेडिट कार्ड को कहीं पर भी यूज़ करोगे तो आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा, चाहे वो आप ऑनलाइन करो या फिर ऑफलाइन करो, आपको वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। ठीक है, जो नेक्स्ट डिफरेंस आपको दोनों क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है रिवॉर्ड पॉइंट के वैल्यू का डिफरेंस। अगर आप एस बी आई का कैशबैक क्रेडिट कार्ड लेते हो तो यहाँ पे जो आपका कैशबैक आप जितना भी अर्न करोगे ना वो ऑटोमेटिकली आपके नेक्स्ट मंथ के स्टेटमेंट में एडजस्ट कर दिया जाएगा। लेकिन अगर आप एच डी एफ सी bank का मिलेनिया क्रेडिट कार्ड लेते हो तो रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम कराने के बहुत सारे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिलते हैं। आप चाहो तो फ्लाइट एंड होटल की बुकिंग करा सकते हो, आप प्रोडक्ट्स खरीद सकते हो। यहाँ पे एक कैश पॉइंट का जो वैल्यू आपको मिल रहा है वो यहाँ पे थर्टी पैसा का है। वही आप चाहो तो एयर माइल्स में भी कन्वर्ट करा सकते हो, यहाँ पर भी एक कैश पॉइंट का वैल्यू आपको थर्टी पैसा के मिल रहा है। और आप चाहो तो इसको कैश में भी रिडीम करा सकते हो, जो कि सबसे बेस्ट ऑप्शन है। तो मैं भी आपको सजेस्ट करूंगा भैया कैश में रिडीम कराओ, because यहाँ पे आपको मैक्सिमम बेनिफिट मिल रहा है। एंड कैश में भैया एक बार कैश ले लो, फिर अपने मर्जी से जो भी प्रोडक्ट खरीदना है या फिर होटल वगैरह की बुकिंग करानी है वो आप करा लो। तो यहाँ पर भी आप समझ सकते हो, यहाँ पर भी आपको फाइव परसेंट का जो कैशबैक मिल रहा है मैक्सिमम, और इस वाले में भी आपको मैक्सिमम फाइव परसेंट तक का कैशबैक आपको मिल रहा है। तो अगर आप इसके ज्वाइनिंग बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें, वेलकम बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें, तो यहाँ पे आपको वो जो बेनिफिट है वो भी आप समझ गए होंगे। अगर आपको एक हज़ार कैश पॉइंट्स आपको मिल रहे हैं तो उसका वैल्यू आप मैक्सिमम एक हज़ार रुपये तक का निकाल सकते हो। तो आपको इस क्रेडिट कार्ड में एक हज़ार रुपए का welcome benefit भी मिल रहा है एज आपका ज्वाइनिंग फीस। तो लगभग लगभग दोनों ही क्रेडिट कार्ड्स के जो मेजर डिफरेंसेस थे वो मैंने यहाँ पे कवर कर लिए हैं। एंड दोनों ही क्रेडिट कार्ड बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त है, तभी भैया उनको कंपेयर करने का भी ज़रूरत पड़ा। लेकिन अगर आपको चाहिए कि मेरे को welcome benefit चाहिए क्रेडिट कार्ड्स में, माइलस्टोन बेनिफिट चाहिए, एयरपोर्ट लाउंज एक्सेस चाहिए और आपको फाइव परसेंट का कैशबैक भी चाहिए लेकिन कुछ सेलेक्टेड जगहों पे ही, तो आप एच डी एफ सी bank के मिलेनिया क्रेडिट कार्ड के लिए जा सकते हो। वही अगर आपको चाहिए कि नहीं भैया मेरे को फाइव परसेंट कैशबैक हर ऑनलाइन स्पेंडिंग पे चाहिए, तो उसके लिए आपको एस बी आई का कैशबैक क्रेडिट कार्ड के लिए जाना पड़ेगा। तो अब आपको देखना है कि आपका स्पेंडिंग कौन से क्रेडिट कार्ड के बेनिफिट से मैच करता है, जिससे मैच करता है वही क्रेडिट कार्ड आपके लिए सबसे ज़्यादा यूजफुल होगा। दोनों क्रेडिट कार्ड्स का Applying Link मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से क्रेडिट कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं। बहुत हाई चांसेस है आपका जो कार्ड है वो अप्रूव भी हो जाएगा। सो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। जल्द ही मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।